हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे number system chapter first exercise 1.2 irrational numbers. Irrational numbers हमारे पास में वो नंबर्स होते हैं जिनको आप पी अपॉन क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते। रेशनल नंबर्स को तो क्या कर रहे थे आप, पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख रहे थे, और इरेशनल नंबर्स में हमारे पास में क्या है कि आप उन नंबर्स को पी अपॉन क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते। ठीक है, और पी और क्यू जो है हमारे पास दोनों के दोनों क्या होंगे, कोई ना कोई इंटीजर्स होंगे। तो हमारे पास एग्जाम्पल क्या है, किस तरीके के नंबर हो जाएंगे, root two, root three, root five, है ना, pi, zero point one zero one, means ऐसे नंबर्स जिनमें हमारे पास मतलब रिजल्ट्स हमारे स्टॉप ना हो, मीन्स वैल्यू हमारे पास कंटिन्यूसली रिपीट होती रहे। ठीक है, इस तरीके के जो नंबर हैं हमारे पास में इरेशनल नंबर्स होते हैं। अब हमें कहा गया है कि हमें कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। इसमें हमारे पास कुछ एग्जाम्पल इतने खास इंपॉर्टेंट नहीं थे, दो एग्जाम्पल हैं हमारे, एग्जाम्पल नंबर 3 एंड 4। ये जब हम क्लास में आएंगे और question number third and fourth ये हमारा ज्योमेट्रिकली होगा, तो इसको जब हम क्लास के अंदर जब हम, जब भी हम रेगुलर क्लासेस करेंगे उस टाइम पे हम इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो आप इन क्वेश्चंस के लिए थोड़ी सी जगह अपनी कॉपी में छोड़ लें। ठीक है, उसके बाद में आपको जब भी नेक्स्ट एक्सरसाइज मिले तो आपको वो एक्सरसाइज सॉल्व करनी है। हमें सबसे पहले कहा गया है state whether the following statements are true और फॉल्स, जस्टिफाई योर आंसर। ठीक है, अब हमें कहा गया है, पहला जो क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, every rational number is a real number. Every rational number is a real number. तो सारे के सारे रियल नंबर्स में आते हैं, रेशनल एंड इरेशनल जो बहुत टाइप के नंबर हैं सारे के सारे किस में आते हैं, रियल नंबर्स में आते हैं। This statement is true, all real numbers are rational and irrationals. Okay, second हमारे पास स्टेटमेंट है, every point on the number line is in the form of under root m where m is a natural number. ठीक है, कह रहा है कि every point on the number line, number line की इरेशनल के लिए हम बात कर रहे हैं या फिर हम इंटीजर्स के लिए बात कर रहे हैं, तो हमें कहा जा रहा है कि every point on the number line is, is in the form of under root m where m is a natural number. जब हमारे पास में एम जो है नेचुरल नंबर है ना, उस कंडीशन के अंदर कहता है कि सारे के सारे जो नंबर्स हैं, जो हमारे अंडर रूट एम की जो भी वैल्यू हमारे पास में आएंगी वो सारी हमारे पास क्या आएंगी, नेचुरल नंबर आएंगी। मीन्स तो रिजल्ट हमारा कैसा होगा, 1 से बड़ा होगा और पॉजिटिव होंगे सारे के सारे। लेकिन ऐसा नहीं होता क्योंकि ये स्टेटमेंट हमारे पास में फॉल्स है, क्योंकि जो स्क्वायर रूट्स हैं, नेगेटिव नंबर्स के जो स्क्वायर रूट्स हैं वो हमारे पास में नेचुरल नंबर्स में नहीं आते हैं, उनका हम रूट फाइंड आउट नहीं कर पाते हैं। ठीक है, नेगेटिव नंबर्स का हम रूट, अ, जो अंडर रूट है, स्क्वायर रूट है, वो नहीं निकाल पाते हैं, इसलिए हमने लिखा false, no negative number can be the square root of any natural number. ठीक है, उसके बाद हमारे पास में every real number is an irrational number, ये भी हमारे पास में फॉल्स है। कह रहा है every real number is an irrational number, इरेशनल नंबर्स में मैंने क्या कहा था कि हमारे पास में वैल्यूज़ रिपीट होंगी पॉइंट्स के बाद में कंटिन्यूटी में, लेकिन यहाँ पे हमारे पास में क्या हो रहा है कि हमारे पास जैसे वन है, वन के बाद में कोई वैल्यू हमारे पास रिपीट नहीं हो रही, टू है, थ्री है, मीन्स एग्जैक्ट जो रिजल्ट्स हैं उनके बाद में हमारे पास में कोई भी वैल्यू क्या नहीं हो रही, रिपीट नहीं हो रही है। तो इसलिए हमारे पास में क्या हो जाएगा, ये नंबर हमारे पास कैसे है, इरेशनल नहीं है, तो हमारे पास ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारे पास में है, are the square roots of all the positive integers irrational if no irrational if not, give an example of the square root of a number that is a rational number. ठीक है, हमें कहा गया है कि जितने भी स्क्वायर रूट्स होते हैं पॉजिटिव इंटीजर्स के, सारे के सारे कैसे होते हैं, इरेशनल होते हैं। ये इन्होंने ये क्वेश्चन में स्टेटमेंट दी गई। यदि ऐसा नहीं होता है तो आपको एग्जाम्पल बताना है। तो ऐसा हमारे पास नहीं होता है कि जितने भी हमारे पास इंटीजर्स हैं पॉजिटिव इंटीजर्स, तो पॉजिटिव इंटीजर्स हमारे वन से स्टार्ट होते हैं। जब आप वन का स्क्वायर रूट करते हो तो आपके पास रिजल्ट वन आता है, इरेशनल नंबर नहीं आता है, पॉइंट्स में वैल्यू वहाँ पे हमारे पास में नहीं आता है, हमारे पास में ऐसी कोई रिजल्ट नहीं होती, नहीं होता जो हमारा कंटिन्यूसली चलता रहे। उसके बाद हमारे पास में फोर है, फोर का रूट करोगे तो टू आएगा, नाइन का करोगे थ्री आएगा, सिक्सटीन का करोगे फोर आएगा, ट्वेंटी फाइव का करोगे तो फाइव आएगा। पूरी पूरी एक एग्जैक्ट वैल्यू आती है यहाँ पे। तो हमारे पास जो पॉजिटिव इंटीजर्स की बात करें तो हमारे पास जैसे वन है, टू का करेंगे तो हाँ वन पॉइंट समथिंग वैल्यू आएगी, थ्री का करेंगे तो वन पॉइंट समथिंग कुछ चलेगा, लेकिन फोर का किया तो हमारे पास एग्जैक्ट रिजल्ट टू आ गया, ठीक है ना। तो कह रहा है कि हमारे पास सभी नंबर्स का नहीं होता, कुछ नंबर्स का है कि हमारे पास में क्या होगा, इरेशनल भी होंगे और इसमें रेशनल भी होंगे, दोनों ही तरीके के नंबर होते हैं, इसलिए हमारी ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी। Question number three and four and example three और फोर जो हैं वो हमारे पेंडिंग रहेंगे, क्योंकि उसमें हमें ज्योमेट्रिक जो है इंस्ट्रूमेंट उनका यूज़ करके फिर हमें उनको सॉल्व करना है। हमें नंबर लाइंस के ऊपर कुछ वैल्यू ड्रॉ करनी है विद the help of, क्योंकि वो नंबर लाइन के ऊपर जो हमारे पास रिजल्ट्स आएंगे वो हमारे पास रूट टू का करना हो गया, रूट फाइव का है, रूट सेवन का, इस तरीके से रिजल्ट्स हैं। उनको हम अपने जो कंपास होता है, जो हमारे पास प्रकार वगैरह है, स्केल वगैरह है, उनकी हेल्प से हमें ड्रॉ करना है। तो इनको हम जब भी हमारी रेगुलर क्लासेस होंगी उनमें सॉल्व करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, और मेरा फिर आपसे मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बताया था कि आपको जो भी होमवर्क अब दिया जा रहा है उसको आप कंटिन्यू अपनी फेयर कॉपी में करना स्टार्ट कर दें, जिससे कि आपको जब भी आपकी रेगुलर क्लासेस स्टार्ट होंगी उस समय आपको किसी किस्म का बर्डन ना रहे कि आपको होमवर्क बहुत ज़्यादा है और अब तो हम किस तरीके से करें। उस समय हम इनका दोबारा से रिवीजन ज़रूर करेंगे, तो वो हमारा रिवीजन जो है थोड़ा जल्दी हो जाएगा। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस होमवर्क को अपनी फेयर कॉपी में करना स्टार्ट कर दें। बुक्स आपने नहीं ली हैं तो अपनी बुक्स वगैरह परचेज करें। Okay students, have a nice day.